अगर आप भी मेरे इन छोटे छोटे टिप्स को फॉलो करोगे तो मेरे जैसा आप भी अपने घर पे सक्सेसफुली बेटा फ़िश को ब्रीड कर पाओगे। सबसे पहले मैं गया एक्वेरियम शॉप, वहाँ से मैंने एक हेल्दी बेटा फ़िश को लेकर आया अपने घर और उसके लिए एक परफेक्ट ब्रीडिंग सेटअप बनाया। लेकिन हमारे मेल बेटा फ़िश ने फीमेल के ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया। फिर मैंने एक और पेयर ब्रीड करवाना चाहा, लेकिन उसका बबल नेस्ट तो बार बार खराब हो जा रहा था। लेकिन कुछ दिनों के मेहनत और स्ट्रगल के बाद हमारे दोनों बेटा फिशेस ने सक्सेसफुली ब्रीड कर दिया। तो शुरू से शुरुआत करते हैं। जब हम एक्वेरियम शॉप पे जाते हैं तो इस तरह ग्लासेस के अंदर बेटा फिशेज रखे होते हैं। ये ज़्यादातर मेल बेटा फिशेज होते हैं, इसीलिए उनको सेपरेट सेपरेट करके इस तरह से ग्लास के अंदर रखा जाता है। तो इनमें से आप कैसे सेलेक्ट कर सकते हो कि कौन सा मेल बेटा फ़िश आगे जाके ब्रीड करेगा और वो हेल्दी है। तो उसके लिए आपको गौर करना होगा ग्लास के किनारों पर। अगर आप गौर से देखो तो यहाँ पर काफ़ी सारे जो बेटा फिशेस हैं, उनके ग्लास का जो पानी है उसके आपको किनारे पर बबल नेस्ट दिखेगा। तो ये बेटा फिशेस के हेल्दी होने का निशानी, अगर वो हेल्दी रहेगा, एक्टिव रहेगा, तभी जाकर वो बबल नेस्ट बनाना शुरू करता है। तो इसी चीज़ को फॉलो करने के बाद मुझे ये मेल बेटा फ़िश काफ़ी पसंद आया, तो मैं इसे लेकर आ गया घर। ये मुझे मिला है वन नाइन्टी रुपीज़ का। इस मेल बेटा फ़िश के लिए आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको ये कैसा लगा। मैंने इन दोनों कंटेनर्स को सेलेक्ट किया है बेटा फ़िश ब्रीडिंग के लिए। वन फीट के कंटेनर है, इन दोनों को मैंने काफी अच्छी तरह से वॉश कर दिया है। इसके बाद मैंने एक एक करके दोनों के अंदर पुराना पानी जो मेरे दूसरे फिश टैंक्स के अंदर है वहां से मैंने थोड़ा थोड़ा इन दोनों के अंदर भर दिया। इसके बाद मैंने दोनों के अंदर फ्रेश वाटर भरा, ये नॉर्मल सिंटेक्स वाला पानी है। इसके बाद मैंने ये थोड़ा सा ब्राउन वाटर रेडी किया है, ये मैं डालने वाला हूँ इन दोनों कंटेनर्स के अंदर। ये ब्राउन वाटर काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और फायदेमंद रहता है। इसके लिए मैंने सबसे पहले इंडियन आलमंड लीफ को ड्राई किया धूप के अंदर। इसके बाद मैंने इसे अच्छी तरह से तोड़ तोड़ कर गर्म पानी के अंदर डालकर कुछ घंटों के लिए छोड़ दिया। फिर टाइम के साथ पानी का कलर ब्राउन हो गया। आपको ये इंडियन आलमंड लीफ ऑनलाइन किसी भी स्टोर पर आपको मिल जाएगा। साथ ही मैंने दो दो ड्रॉप मिथिलीन ब्लू के भी दोनों कंटेनर्स के अंदर, दोनों ब्रीडिंग सेटअप के अंदर डाला। मिथिलीन ब्लू का ये फायदा रहता है कि बेटा फिशेस के एग्स के अंदर फंगस नहीं लगेगा। इसके बाद मैंने मिथिलीन ब्लू और जो हमने आलमंड लीफ का पानी डाला था उसको मैंने पानी के अंदर पूरा इस तरह से चलाकर अच्छी तरह से मिला दिया। और अब जो हम ये मेल बेटा फ़िश लेकर आए हैं इसको जल्दी से शिफ्ट करते हैं इसके ब्रीडिंग सेटअप के अंदर। अभी मैं इसको ग्रूम नहीं करने वाला हूँ क्योंकि ये ऑलरेडी काफ़ी हेल्दी है और पूरा एक्टिव है। तो डायरेक्टली मैं जब इसको यहाँ से यहाँ पर एक्लिमेट करने के लिए रख रहा था तो पानी ओवरफ्लो होकर बाहर आ रहा था, तो इसीलिए मैं आ गया अपने इस बेटा फ़िश टैंक के अंदर। यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे फीमेल बेटा फ़िश के साथ एक मेल बेटा फ़िश रखा है। यहाँ पर आपको इन सभी फीमेल बेटा फिशेस के साथ ये एक व्हाइट मेल बेटा फ़िश घूमता हुआ दिख रहा होगा। तो हम इस मेल बेटा फ़िश को भी ब्रीड करने वाले हैं। इसका कलर काफ़ी प्यारा है। इसको मैंने छोटे से रेज किया है जब इसका बिल्कुल भी फिन नहीं था। आपको याद होगा मैंने इन सभी को गलीफ स्ट्रीट पेट मार्केट से लाया है। ये सभी काफ़ी फ्रेंडली है और ये जब मुझे देखते हैं तो इस तरह टैंक के किनारे पानी के ऊपर आ जाते हैं। तो इसी का मैंने फ़ायदा उठाकर ग्लास को स्कूप किया और इस मेल बेटा फ़िश को कैच कर लिया। आपको ये व्हाइट कलर का मेल बेटा फ़िश कैसा लग रहा है जरूर कमेंट करके बताइएगा। तो इन दोनों मेल बेटा फिशेस को मैंने इस ग्लास के अंदर निकाल लिया है। अब इसी तरह मैं इन दोनों को यहाँ पर एक्लिमेट होने के लिए रख देता हूँ और 15 से 20 मिनट के बाद मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ। तो इनका टाइम हो गया है शिफ्टिंग का, तो अब एक एक करके इन दोनों को शिफ्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इस व्हाइट वाले मेल बेटा फ़िश को यहाँ पर शिफ्ट करता हूँ। ये गया अपने इस नए ब्रीडिंग सेटअप के अंदर।
इसके बाद अब दूसरे वाले को शिफ्ट करते हैं। ये नया वाला मेल बेटा फ़िश भी मुझे बहुत पसंद आया। इसका बॉडी पूरा पर्पल कलर का है और इसके फिन्स रेड कलर के हैं। उम्मीद है ये यहाँ पर सक्सेसफुली ब्रीड करेगा। और जो हमारा व्हाइट वाला मेल बेटा फ़िश है, ये तो अपने पुराने घर में ही बबल नेस्ट बनाना इसने शुरू कर दिया था। तो इसका मुझे पक्का लग रहा है कि ये ब्रीड करेगा। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि ये दोनों ब्रीड ना करे, क्योंकि इनका जो ब्रीडिंग सेटअप है वो पूरा ट्रांसपेरेंट है, ये एक दूसरे को देख सकते हैं। तो इसीलिए मैंने दोनों के बीच में ये कार्डबोर्ड का पीस लगा दिया है। अब ये दोनों एक दूसरे को नहीं देख पाएंगे। साथ ही यहाँ पर ये मैं प्लास्टिक का फोम यूज़ कर रहा हूँ, बबल जैसा ये कुछ फोम है, ये मैं फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहा हूँ। ये पानी के ऊपर इस तरह फ्लोट करता रहता है। ये बबल नेस्ट को अच्छे से सपोर्ट करेगा, होल्ड करके रखेगा। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप डायरेक्टली इसी तरह भी बेटा फ़िश को ब्रीड कर सकते हो। इसके बाद मैंने दोनों ब्रीडिंग सेटअप को ऊपर से ढक दिया ताकि ये कंफर्टेबल हो जाए और यहाँ पर अच्छे से रिलैक्स हो जाए। और अब हम 24 आवर्स तक, एक दिन तक बिल्कुल भी इन दोनों को डिस्टर्ब नहीं करेंगे। फिर मैं जब 24 घंटे के बाद आया इन दोनों को चेक करने, तो मैंने देखा कि जो हमारा व्हाइट वाला मेल बेटा फ़िश है वो आगे की ओर उसने थोड़ा सा बबल नेस्ट बनाया है, लेकिन जो हमारा ये नया वाला जो मेल बेटा फ़िश है उसने बिल्कुल भी बबल नेस्ट नहीं बनाया था। तो मैंने सोचा क्यों ना इस ढक्कन को ऊपर से हटाया जाए और देखा जाए। जैसे ही मैंने ये ढक्कन हटाया, मैंने देखा वाओ, इसने भी बबल नेस्ट बनाना शुरू कर दिया। जो हमने व्हाइट वाला ये प्लास्टिक का पीस डाला था उसी के आसपास। तो अब इस अपने व्हाइट वाले मेल बेटा फ़िश को देखते हैं, तो इसने भी बबल नेस्ट बनाना शुरू कर दिया और इसका बबल नेस्ट हमारे दूसरे वाले मेल बेटा फ़िश से काफ़ी बड़ा है। आप देखिए कितना बड़ा इसने बबल नेस्ट बनाना शुरू कर दिया है। मुझे लग रहा है कि ये हमारा ब्रीडिंग सक्सेसफुल हो जाएगा। तो अब इनको मैं थोड़ा सा फूड, थोड़ा सा खाना दे देता हूँ। ये नॉर्मल जो बेटा फ़िश का फूड आता है वही मैं यूज़ कर रहा हूँ। मैंने इन दोनों को थोड़ा ज़्यादा ही खाना दे दिया है क्योंकि इनको अभी काफ़ी मेहनत करना है, बबल नेस्ट पूरा अच्छे से बनाना है, तो उसके लिए एनर्जी तो लगेगा ही। तो अब इनको इनका फूड, इनका खाना एंजॉय करने देते हैं। ये रहा दो दिनों के बाद का अपडेट। अब आप देखिए हमारे इस नए वाले मेल बेटा फ़िश ने कितना बढ़िया और कितना बड़े साइज का बबल नेस्ट बनाकर रेडी कर दिया है। मुझे बिलीव नहीं हो रहा है कि इसने इतना बढ़िया बबल नेस्ट बना दिया है। अब हम अपने इस व्हाइट वाले मेल बेटा फ़िश का बबल नेस्ट देखते हैं। ये क्या, इसका बबल नेस्ट तो थोड़ा सा डिस्टॉर्टेड, थोड़ा सा टूटा फूटा लग रहा है, लेकिन इसने भी काफ़ी अच्छा और बड़ा ही बबल नेस्ट बनाया है। लेकिन बीच से ये बबल नेस्ट थोड़ा सा टूटा फूटा जैसा लग रहा है। लेकिन जो हमारा जो नया वाला मेल बेटा फ़िश है इसने काफ़ी बड़ा और काफ़ी अच्छा बबल नेस्ट बनाकर रेडी कर दिया है। तो मुझे लगता है कि अब सही टाइम है इन फीमेल बेटा फिशेस को यहाँ से सेलेक्ट करके ब्रीडिंग सेटअप के अंदर शिफ्ट करने का। तो यहाँ पर मैंने टोटल नौ फीमेल बेटा फिशेस रखा है और मैंने सेलेक्ट भी कर लिया है कौन दो को मैं यहाँ से शिफ्ट करने वाला हूँ ब्रीडिंग सेटअप के अंदर। पहला तो ये फीमेल है, इसका बॉडी पूरा ये वाइट कलर का, येलो इस वाइट कलर का है और इसका टेल रेड कलर का है। और दूसरी फीमेल ये येलो वाली है, पीले रंग की फीमेल बेटा फिश। तो सेम उसी तरीके से जिस तरह से मैंने व्हाइट वाले मेल बेटा फिश को पकड़ा था, वैसे ही मैंने ग्लास के अंदर एक एक करके इन दोनों फीमेल बेटा फिशेस को पकड़ लिया। इनके अलावा भी कुछ और दूसरी फीमेल बेटा फिशेस आ जा रही थी तो उनको मैंने बार बार हटाया और फाइनली इन दोनों को इन ग्लासेस के अंदर मैंने पकड़ लिया और इनको लेकर आ गया मैं यहाँ ब्रीडिंग सेटअप के ऊपर। तो फीमेल्स को रिलीज़ करने से पहले यहाँ पर मैं थोड़ा सा फ़ूड भी इन दोनों को दे देता हूँ। ये नॉर्मल वाला फ़िश फ़ूड है, नहीं तो ये फीमेल बेटा फिशेस के ऊपर अटैक कर सकते हैं। तो जैसे इन दोनों ने खाना खत्म किया, अब हम इन दोनों फीमेल बेटा फिशेस को यहाँ पर एक्लिमेट होने के लिए रख देते हैं। मैं ये व्हाइट मेल बेटा फ़िश के साथ ये रेड टेल वाली फीमेल बेटा फ़िश का पेयर बनाने वाला हूँ। व्हाइट और रेड का कॉम्बिनेशन होगा तो काफ़ी प्यारे इनके बेबीज आएँगे। साथ ही जो हमारा ये नया वाला मेल बेटा फ़िश है, इसके साथ मैं ये येलो कलर वाली फीमेल को यहाँ पर रख रहा हूँ। इसके बॉडी पे बिल्कुल भी येलो शेड नहीं है, तो हो सकता है इनके बेबीज का जो बॉडी हो उसके ऊपर येलो कलर हो। फीमेल बेटा फिशेस को जैसे ही मैंने यहाँ पर एक्लिमेट होने के लिए रखा तो ये दोनों मेल बेटा फ़िश काफ़ी खुश हो गए और इन्होंने अपना फिन पूरा फ्लेयर करना शुरू कर दिया और आसपास पूरा घूमने फिरने लगे। तो इन दोनों को यहाँ पर अच्छी तरह से एक्लिमेट करने के बाद अब मैं इनको डायरेक्टली यहाँ पर शिफ्ट नहीं करने वाला हूँ, नहीं तो ये दोनों मेल बेटा फ़िश इन दोनों फीमेल्स के ऊपर अटैक करने लगेंगे, मारने पीटने लगेंगे। तो इसीलिए मैंने प्लास्टिक बॉटल को कुछ इस तरह से काटा है और मैंने काफ़ी सारे होल्स कर दिए हैं। और अब मैं इन दोनों फीमेल बेटा फिशेस को कुछ घंटों के लिए या फिर पूरे एक दिन के लिए मैं इन फीमेल बेटा फिशेस को इस प्लास्टिक बॉटल के अंदर रखने वाला हूँ। इससे मेल फीमेल एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करेंगे और फ्यूचर में फाइट नहीं करेंगे। और अब ये फीमेल बेटा फिशेस यहाँ पर अच्छे से एक्लिमेट हो गई हैं, तो इन दोनों को इन दोनों प्लास्टिक ग्लासेस के अंदर एक एक करके शिफ्ट कर देता हूँ। सबसे पहले मैं इस रेड वाली फीमेल बेटा फ़िश को शिफ्ट करता हूँ, फिर उसके बाद येलो वाली को, और मैं पीछे से बबल नेस्ट को भी ढक देता हूँ ताकि ये दोनों मेल्स बबल नेस्ट के ऊपर काफ़ी अच्छे से वर्क कर पाए। तो ये बेटा फ़िश ब्रीडिंग का तीसरा दिन है। मैंने कंटेनर्स को रात में ढक दिया था कुछ इस तरह से आगे से भी। और अगर आप गौर करो तो इन बॉटल्स के किनारों के ऊपर भी आप देखोगे कि फीमेल बेटा फ़िश ने भी बबल नेस्ट बनाना शुरू कर दिया है, मतलब कि हमारा ये ब्रीडिंग बहुत जल्दी सक्सेसफुल हो जाएगा। लेकिन मैंने देखा कि जो हमारा ये नया वाला मेल बेटा फ़िश है, इसका बबल नेस्ट पहले से काफ़ी ज़्यादा डिस्टॉर्टेड था, थोड़ा टूटा फूटा था। और जो हमारा पुराना वाला मेल बेटा फ़िश है वाइट वाला, उसका भी बबल नेस्ट कुछ खास नहीं था। अगर आप गौर करो तो इनका बबल नेस्ट पहले के मुकाबले अब काफ़ी छोटा हो गया है। तो ये देखकर मुझे काफ़ी ज़्यादा डर लगा कि ऐसा आखिर क्यों हुआ, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश नहीं छोड़ा। और अब मैं यहाँ फीमेल्स को रिलीज़ करने से पहले इन सभी को फीड करने वाला हूँ। सभी का पेट भरा रहेगा तो ये आपस में फाइट नहीं करेंगे। मैंने इन प्लास्टिक बॉटल्स के अंदर भी फीड डाल दिया है ताकि ये दोनों फीमेल्स भी अच्छे से खा सकें। तो अब टाइम आ गया इन दोनों बॉटल्स को हटाने का। तो सबसे पहले मैं ये येलो वाली फीमेल को रिलीज़ करता हूँ। बस बस इस तरह धीरे से इस बॉटल को हटा देना है। बॉटल हटाने के बाद फीमेल अभी भी कंफ्यूज है, वो ज़्यादा आगे मूव नहीं कर रही है। फिर मैंने कुछ इसी तरह से इस रेड वाली फीमेल बेटा फ़िश को भी रिलीज़ कर दिया। थोड़े ही देर में हमारे ये दोनों पेयर्स काफ़ी अच्छी तरह से यहाँ पर घूमने फिरने लगे अपने इस ब्रीडिंग सेटअप के अंदर। फीमेल बार बार बबल नेस्ट के पास जा रही थी और चेक कर रही थी कि बबल नेस्ट कैसा बना है। तो अभी इनको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करते हैं, मैं ऊपर से इन दोनों ब्रीडिंग सेटअप को ढक देता हूँ। फिर मैं जब दो तीन घंटे के बाद आया तो मैंने देखा कि व्हाइट और रेड वाला जो पेयर है वो आगे की ओर था और हमारा जो पर्पल और येलो वाला पेयर है उसका मेल फीमेल के ऊपर काफ़ी अटैक कर रहा है। फिर मैं जब थोड़ी देर के बाद आया तो मैंने देखा कि ये पेयर बबल नेस्ट के ऊपर अपना अंडा सजाना इसने शुरू कर दिया है। अगर आप गौर से देखो तो यहाँ पर आपको जितना भी व्हाइट व्हाइट छोटा छोटा डॉट दिख रहा है वो सब इन बेटा फिशेस के अंडे हैं। बबल नेस्ट तो इनका थोड़ा सा डैमेज मुझे लग रहा है, तो इसीलिए तो इसीलिए मैंने इनको कवर करके छोड़ दिया ताकि अपने अंडों का और इस बबल नेस्ट का अच्छे से ध्यान रख। और जो हमारा व्हाइट और रेड वाला पेयर है, इसका जब मैंने ऊपर से कवर हटा कर देखा तो बबल नेस्ट के अंदर एक भी अंडा नहीं है। ये अभी तक इस पेयर ने ब्रीड नहीं किया, फीमेल ने एग नहीं दी, तो एक दिन और वेट कर लेते हैं। आज बेटा फिश ब्रीडिंग का चौथा दिन है और जब मैं सुबह सुबह आया इन दोनों को चेक करने तो मैंने देखा कि जो हमारा पर्पल और येलो वाला पेयर है इसने बहुत बड़ा और काफ़ी अच्छा बबल नेस्ट बनाया है। साथ ही बबल नेस्ट के अंदर आपको ढेर सारे अंडे दिखेंगे। मुझे तो लग रहा है कि जो हमने ये व्हाइट वाला प्लास्टिक का सीट डाला है इसके नीचे भी काफ़ी सारे अंडे हो सकते हैं। तो हमारे इस वाले पेयर ने सक्सेसफुली ब्रीड कर दिया, लेकिन अभी भी डर है कहीं ये पेयर अपने इन अंडों को खा ना जाए। फीमेल को मैं कुछ घंटों के लिए और यहाँ पर छोड़ने वाला हूँ, हो सकता है कि ये और भी अंडे दे सकती हो। लेकिन जो हमारा ये व्हाइट वाला पेयर है इसने अभी तक बिल्कुल भी ब्रीड नहीं किया है, अभी भी इसका बबल नेस्ट पूरा खाली सा ही है। तो आगे इस व्हाइट और रेड वाले पेयर का क्या होता है, क्या ये ब्रीड करेगा या नहीं, ये आपको पता चलेगा सेकंड पार्ट के अंदर। और इस पर्पल और येलो वाले पेयर के अंडों से क्या बेबीज निकलेंगे ये आपको पता चलेगा सेकंड पार्ट के अंदर। तो मैं मिलता हूँ आपसे सेकंड पार्ट के अंदर। Okay bye.